जलार तरिया का बानी जब जब लाल होगा मुखलिया खून सरूर भाएगा फाइनली जी फाइब पर रिलिश हो चुका है एक दमदार सो जिसका नाम है ताज डिवाइड़ बाइ ब्लड जिस सो को अगर एक वड में रिव्यू किया जाए तो इस ग्रेट सो क्योंकि दोस्तों इस सो की जो इस्टार काश्ट है वो पूरी तरह से अमेजिंग है इस सो में हमें नसुरुद्दीन साहा, धर्मेंदर सर, अधिती राव हेदरी और राहूल बोस जैसे टेलेंटेड एक्टर और एक्टरेस देखने को मिलते हैं यहाँ पर दोस्तों अगर सो की बात की जाये तो इस सो में मुगल की एक रियल साइट देखाने की कोशिस की है और बताया है कि मुगल एमपायर अखिर के इस तरह का था यहाँ पर उनकी जो डार्क सिक्रेट है यानि की जो मुगल्स की डार्क सिक्रेट थी वो भी रिविल की गई है आदिती राव इस सो के अंदर काफी खूबसूरत लग रहे है और उनकी परफोमेंस इस सो की जान है धर्मेंदर सर जो कि हमारे बोली उट के वन अब द बिगे पीरियडिक ड्रामा सो है क्योंकि दोस्तों इस सो के अंदर मुगल एमपार्स के बारे में जो फेक्ट्स दिखाए है वो पूरी तरह से सोकिंग है इस सो के मेकर्स ने इसे इतने ग्रेंड लेवल पर बनाया है कि हार एक सीन हार एक फ्रेम देखते वक्त आपको अलगी फील होती है कि भाईया इस सो का बजट काफी तगड़ा हुआ होगा जब इतना सांदार experience सो देखते वक्त हमें मिल रहा है यहां सो के अंदर जितने भी battle scene दिखाए हैं यानि कि जहां पर युद्ध हो रहा है वो तो पूरी तरह से आपके हो सुड़ा देगा तो सही माइने में यह कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि यहां पर ताज अब तक का इंडिया का biggest OTT सो रिलिच किया गया है जिस सो के अंदर आपको सांदार VFX बढ़िया cinematography देखने को मिलती है और इस सो के makers ने कोई कसर नहीं छोड़ी इस सो को एक grand level और fantastic सो बनाने के लिए यहां पर दो आज का ट्रेलर देखकर मुझे पहले से इस सो से काफी जादा उमीदे थी लेकिन इस पूरी सो को देखने के बाद जितनी भी मेरे उमीदे थी उन उमीदों से कही जादा बहतर यह सुरो निकला है परसनली मैं आपको दोस्तों यही कोँगा कि हर एक character को इतने सही तरीके से पेस किया है जिससे आप automatic connect हो जाते हो तो दोस्तों यहाँ पर सो में हर वो चीज आपको मिलेगी जो की आप एक period drama film या सो में देखना पसंद करते हो तो मुझे तो TAS season 1 काफी बहतरिंग लगा अब इंतजार करते हैं कि भया TAS season 2 कब release होगा क्योंकि पहला वाला season ही इतना द 4 out of 5 star दूंगा अगर आपने यह सो देखा तो आपको यह सो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताए और आपके अपने इस चेनल को subscribe करना बिलकुल ना भूले